घर में बहुत सी ऐसी चीज़ें और डेकोर पीसेस होते हैं जिनका कलर ख़राब हो चुका होता है या वो देखने में अच्छी नहीं लग रही होती हैं। ऐसी चीज़ों को अगर आप कबाड़ की तरह घर में जमा करते चले जाएंगे ना, तो वो घर में नेगेटिव एनर्जी को क्रिएट करती हैं। और इन चीज़ों को हमने बहुत ही प्यार से अपनी खून पसीने की कमाई से ख़रीदा है, तो इन्हें कबाड़ में फेंकने को भी मन नहीं करता है। या तो आप इन्हें किसी को डोनेट कर दें, अगर आप डोनेट भी नहीं करना चाहते हैं तो आप इन्हें अपनी क्रिएटिविटी से नया लुक दे करके फिर से यूज reuse कर सकते हैं। इससे घर में एक नई एनर्जी की फीलिंग आएगी आपको। दीपावली की सफाइयों में बहुत सी ऐसी चीज़ें बाहर निकल रही हैं, दिखाई दे रही हैं कि ये भी ख़राब हो गया है, वो भी ख़राब हो गया है। तो फिर मैंने भी सोचा क्यों ना इन पुरानी सारी चीज़ों को एक नया लुक दिया जाए। मेरे पास एक पुराना प्लांटर था, एक वॉश था जिसका कि बाहर से कलर ख़राब हो गया था, और भी एक छोटा सा प्लांटर था, छोटी-छोटी बॉटल्स थी जिनका कि बाहर से कलर ख़राब हो गया था, एक फ्लावर थे जो कि गोल्डन कलर के थे, उनका भी कलर ख़राब हो गया था। तो मैं इन सारी चीज़ों को आज लेकर बैठी हूँ और एक गोल्डन कलर का स्प्रे पेंट मैंने ख़रीदा है इनके लिए। आज इन सारी चीज़ों को मैंने गोल्डन कलर के एक ही कलर से मैंने इन सारी चीज़ों को नया लुक दे दिया है और ये दिखने में फिर से नई ही दिख रही हैं। बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये पुरानी थी, इन्हें दोबारा से पेंट किया गया है। कभी-कभी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, आप पुरानी चीज़ों में भी diy करके, उन्हें पेंट करके, अपनी क्रिएटिविटी यूज़ करके आप उसमें नई चीज़ की खुशी ढूंढ सकते हैं। हमेशा ज़रूरी नहीं है कि कुछ नया खरीद करके ही मन को खुशी होगी। कई बार इस तरह से पुरानी चीज़ों को जब नया लुक देते हैं ना, और फिर घर वाले भी तारीफ़ करते हैं कि देखो इसने पुरानी चीज़ को भी नया बना दिया है, फेंका नहीं है। कलर करने के बाद ना दोनों ही प्लांटर स्टैंड, फ्लावर वास, इन सब में एक नई जान आ गई। सब चीज़ें ऐसे नई जैसी चमक उठी थी और खुद को भी बहुत ही अच्छा फील हो रहा था, अच्छा लग रहा था कि मैंने पुरानी चीज़ों को फिर से reuse कर लिया है। सब चीज़ों को डेकोरेट करने के बाद ना घर में एक नयापन और पॉजिटिव एनर्जी की फीलिंग आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कि मैं बाज़ार से कुछ नया खरीद करके लाई हूँ। अभी दीपावली की सफाइयों में आप सबके घर में भी इस तरह की पुरानी चीज़ें बाहर निकल रही होंगी। हो सकता है वीडियो देखकर आपको भी कुछ आइडियाज़ आपके दिमाग में आएँ कि आप अपनी चीज़ों को किस तरह से reuse कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।